हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को नमस्कार। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Supriya Kitchen TV पे। आज हम एक नए रेसिपी के साथ है। ये सेहत के लिए भी बहुत ही अच्छा है और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। देखिए, मैंने यहाँ पे beetroot से पूरी बना रही हूँ। ये आप खाएंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा और बच्चों को भी बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट आप बना के दे सकते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे एक beetroot को इसका छिलका निकाल कर इसको अच्छे से धो लिया हुआ है और इसको कद्दूकस कर लिया हुआ है। आप चाहे तो इसका आप बारीक से कट भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे कद्दूकस कर लिया है क्योंकि जल्दी से इसका ग्रेवी बना सके, अच्छा सा पेस्ट बना सके। देखिए, मैंने यहाँ पे एक मिक्सी बॉल, मिक्सी जार लिया हुआ है, उसमें डाला हुआ है। डालने के बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ ताकि हमें आटे में भूनना है, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ। देखिए कितना अच्छा सा जो हमारा ग्रेवी है वो बन के तैयार हो चुका है पेस्ट। इसको एक छन्नी में डाल के अच्छे से छान लेना होगा। आप चाहे तो ऐसा ही बना के आटे में डाल सकते हैं। अगर क्यों मैं इसे छान रही हूँ कि इसलिए कि इसमें थोड़ा सा बड़ा बढ़िया गांठ हो या ऐसा ही रहा होगा तो इसके लिए लंग्स ना रहे, इसलिए मैंने यहाँ पे चन्नी से छान के निकाल रही हूँ। ऐसे डालने से इसका थोड़ा सा कलर भी कम आएगा। अगर आप वैसा ही डालेंगे तो अच्छा सा और डार्क कलर आएगा, इसमें थोड़ा सा लाइट कलर आएगा। चलिए अब इसे अच्छे से आटा भून लेते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया हुआ है, मिक्सिंग बाउल। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा जो है एक कप जितना गेहूं का आटा लिया हुआ है। अगर आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा मैदा भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे मैदा, मैदा नहीं ऐड किया हुआ है। उसमें थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ स्वाद अनुसार, आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। अगर आप तीखा खाते हैं तो लाल मिर्च का इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो आप किसी सब्जी के साथ कहेंगे तो भी चलेगा। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा अजवाइन लिया है, इसे हाथ से क्रश करके डालूंगी। देखिए, अजवाइन हमारे डाइजेशन के लिए भी बहुत ही अच्छा है। मैंने यहाँ पे अच्छा सा फ्लेवर आएगा और अच्छा सा टेस्ट आएगा, इसीलिए डाला हुआ है। और थोड़ा सा यहाँ पे गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे तेल भी ऐड कर रही हूँ। एक छोटी आधी चम्मच जो है थोड़ा सा तेल डाला हुआ है। इसे सूखा ही अच्छे से मिक्स करना होगा ताकि जो हमारा सभी गरम मसाला वगैरह मसाला डाला है अच्छे से मिक्स हो सके। देखिए, मैंने यहाँ पे जो beetroot का रस बनाया हुआ था इसे थोड़ा-थोड़ा करके डाल रही हूँ। जैसे आप आटा बुनते हैं ना रोटी के लिए या चपाती के लिए, बिल्कुल वैसा ही इसका डोई बनाना है। ज़्यादा पतला डोई नहीं बनाना, नहीं तो हमारा पूरी है वो अच्छे सा नहीं बनेगा। इसको थोड़ा सा तेल लगाकर रखना होगा आपको किसी चीज़ के ढककर। देखिए, थोड़ा सा इसको मसाज कर लिए कर लीजिए। देखिए कितना अच्छा सा कलरफुल हमारे बना हुआ है। देखिए, आप ऐसे बन, बच्चों को कलरफुल पूरियाँ वगैरह बना के ब्रेकफास्ट खिलाएंगे, खिलाएंगे तो कितना खुश हो जाएंगे बच्चे। चलिए इसको किसी चीज़ से ढककर तो पाँच या दस मिनट के लिए रखेंगे। देखिए, मैंने यहाँ पे दस मिनट रखा था। देखिए कितना थोड़ा सा हाथ को तेल लगा लीजिए ताकि हाथ को चिपके ना। देखिए कितना सॉफ्ट हो चुका है। इसे और थोड़ा मसल लीजिए। देखिए अच्छे से मिक्स, अच्छे से इसको मसाज कर लीजिए। देखिए कितना अच्छा सॉफ्ट वो जो बन चुका है हमारा जो आटा है, देखिए डोई, आप जिस साइज़ का चाहिए उस साइज़ का डोई आप बना सकते हैं। आप चाहे तो थोड़ा सा पूरी, आप जैसे पूरी होते हैं ना वैसा आप बना सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे अच्छे से थोड़ा सा जो थोड़ा सा आटा लिया हुआ है और इसको सूखा आटा लिया हुआ है। देखिए इसमें आटे में डालकर मिक्स कर लिया हूँ, थोड़ा सा सूखा आटा लगा रही हूँ। आप चाहे सो सिर्फ तेल लगा के इसको बेल सकते हैं। मैंने यहाँ पे ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं किया हुआ है, सिर्फ बेलने के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा सूखा आटा लिया हुआ है। देखिए मैंने यहाँ पे एक गिलास लिया हुआ है, इस गिलास से छोटे-छोटे मिनी पूरी बना रही हूँ। आप चाहे तो आप जिस साइज़ का चाहिए उस साइज़ का आप बना सकते हैं। अगर आपके पास थोड़ा देखिए कटोरी है तो आप कटोरी से भी कर सकते हैं। देखिए कितना अच्छा सा, बहुत ही ऐसा बना के बच्चों को खिलाएंगे तो और भी खुश हो जाएंगे बच्चे और ज़्यादा खाने का भी मन करेगा उनका भी। देखिए कितना अच्छा सा, देखिए कितना सॉफ्ट और कितना अच्छा सा बन चुका है। देखिए कलर भी कितना अच्छा सा आ चुका है। देखिए मैंने ज़्यादा ना पतला बनाया है ना ज़्यादा ज़्यादा बना, देखिए कितना अच्छा सा बन चुका है। सभी ऐसे ही बना लेते हैं और इसको तेल में तल भी लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे गैस पर कढ़ाई रखकर तो उसमें तेल ऑलरेडी डाल चुकी हूँ और तेल भी हमारा जो है वो गर्म भी हो चुका है। देखिए तेल गर्म हो, हो चुका है। इसमें एक एक करके पूरियाँ डालेंगे। देखिए जो हमने पूरियाँ बनाए थे मिनी पूरियाँ, देखिए कितना अच्छा सा लग रहा है। एक एक करके इसको तल लेते हैं। देखिए अच्छे से फ्राई करना, धीरे से डालना होगा, नहीं तो तेल ज़्यादा गर्म है, नहीं तो हाथ पर गिरेगा तो जल जाएगा। देखिए कितना थोड़ा सा इसको प्रेस करना होगा आपको। प्रेस करने के बाद देखिए मैंने यहाँ पे सोडा या बेकिंग पाउडर किसी का भी इस्तेमाल नहीं किया है। देखिए कितना अच्छा सा जो हमारा पूरी कितना अच्छा सा फूल चुका है। देखिए मैंने ज़्यादा कुछ भी नहीं डाला है इसमें। कई लोग होते हैं जो इसमें सोडा या खाने का सोडा या बेकिंग पाउडर वगैरह डालते हैं, बेकिंग सोडा नहीं, मैंने यहाँ पे कुछ भी नहीं इस्तेमाल किया हुआ है। सिर्फ नमक और गरम मसाला। आप देख लीजिए कितना अच्छा सा फूल रहा है हमारा। देखिए आप थोड़ा सा इसको प्रेस करना होगा ताकि अच्छे से जो हमारा पूरी है वो थोड़ा सा फूल जाएगा। देखिए सभी पूरियों को ऐसा ही तल लेते हैं। देखिए कितना अच्छा सा फूल रहा है हमारा पूरिया, बहुत ही टेस्टी पूरिया बन चुका है। देखिए कहीं पे भी फूटा नहीं है। देखिए कितना अच्छा सा बन चुका है। ऐसे बच्चों को मिनी पूरियाँ बना के खिलाएंगे तो कितने खुश हो जाएंगे। अगर आपके घर में मेहमान आएंगे तो उनको भी ऐसा पूरियाँ बना के, beetroot की पूरियाँ बना के खिलाएंगे तो और भी खुश हो जाएंगे। देखिए beetroot सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है। देखिए सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है। आप किसी को भी बीमार है तो आप ऐसे beetroot बना के, beetroot का कोई भी रेसिपी आप बना के उनको खिला सकते हैं। देखिए कितना अच्छा सा इसके साथ मैंने यहाँ पे जो आलू का सब्जी है वो लिया हुआ है। यहाँ पे थोड़ा सा देखिए कोकोनट का जो चटनी बनाया है मैंने यहाँ पे थोड़ा सा, और मूंगफली का भी चटनी है। मैं यहाँ पे दही भी रखा हुआ है साइड में। आप जिस जिसे भी खा लगा के खा सकते हैं कोई भी सब्जी के साथ। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।